हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel brothers classes के। दोस्तों UP POLICE CONSTABLE के जो फॉर्म चालू हो चुके हैं, जिन भी साथियों ने फॉर्म फिल नहीं किया है वो अपना फॉर्म फिल जरूर कर दें। और यूपी पुलिस के अंतर्गत जीके के टॉप क्वेश्चंस क्लासेज है वो हम डेली लेकर आएंगे आपके लिए। तो जो भी साथी हैं, आज हमारी ये फर्स्ट क्लास है यूपी पुलिस जीके के ऊपर, और तो हम आपके लिए डेली डोज हैं वो लेकर आएंगे। तो आज की पहली क्लास है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और क्वेश्चंस कैसे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। जो नए अभ्यर्थी हैं जिनका फर्स्ट टाइम यूपी पुलिस में एग्जाम लग रहा है, वो अभ्यर्थी हैं वो इस क्लास को जरूर देखें और अपने साथियों के साथ ही वो शेयर जरूर करें। ब्रदर्स क्लासेस का हर एक कदम है वो अभ्यर्थियों के हित के लिए उठाया गया है। तो आगे भी हमने जो भी क्लास अपलोड की थी वो उनके सभी स्टूडेंटों के लिए महत्वपूर्ण साबित हुई है और आशा करता हूँ यूपी पुलिस के जो भी क्वेश्चंस दे रहे हैं वो भी आपके लिए बहुत ही अच्छे साबित होंगे। तो देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आप कमेंट करते रहेगा कि इसका आंसर क्या होगा। अकबर का प्रसिद्ध मकबरा सिकंदरा में है, वह स्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी, जल्दी से कमेंट करते रहेगा। अकबर का प्रसिद्ध मकबरा सिकंदरा में है, यह स्थान यूपी के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? मथुरा, आगरा, कानपुर या इलाहाबाद? इलाहाबाद का नाम परिवर्तन करके रख दिया गया है प्रयागराज। तो इसका सही आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी। तो ऑप्शन बी है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, आगरा। ऑप्शन बी है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अकबर का प्रसिद्ध मकबरा है सिकंदरा में है, ये काम किस जिले के अंतर्गत आता है? आगरा के अंतर्गत। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की, उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति निवास करती है? यूपी के किस जिले में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति है वो है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? कमेंट कीजिएगा सभी साथी। बिजनौर, ललितपुर, गाजीपुर या चित्रकूट। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कमेंट करते रहेगा सभी साथी जल्दी से, और क्लास को ही वो शेयर करते रहेगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी चित्रकूट। चित्रकूट है वो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं साथियों। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान में अनुसूचित जनजाति की संख्या, अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? राज्य में अनुसूचित जनजाति का जनसंख्या का कितना प्रतिशत है?
जो अनुसूचित जनजाति हैं वो टोटल पॉपुलेशन की कितना प्रतिशत है? जीरो पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत, जीरो पॉइंट जीरो सात प्रतिशत, जीरो पॉइंट जीरो छः प्रतिशत, जीरो पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत। तो इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट कीजिएगा सभी साथी। बहुत ईजी क्वेश्चन है, जो फर्स्ट टाइम इसका एग्जाम दे रहा है उसके लिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो छः प्रतिशत। ऑप्शन सी जीरो पॉइंट जीरो छः प्रतिशत। नोट्स हैं साइड में, आप क्वेश्चंस लिखते जाएं, प्रश्न लिखते जाएं, और ये वीडियो है आपको यूट्यूब पर मिलेंगे। जब आप एग्जाम देकर आए तो उनमें से देख लेना आपके कितने प्रतिशत क्वेश्चन हैं वो मिलेंगे। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ जीके का जो पोर्शन है आपके वो आपको ब्रदर क्लासेस के ऊपर फ्री के अंतर्गत है वो मिल जाएगा, और watsapp group है उसमें भी आप जरूर ज्वाइन हो जाएगा। UP POLICE CONSTABLE के लिए अलग से ग्रुप बना रखा है व्हाट्सएप का, उसमें आप जरूर ज्वाइन हो जाए। एक सेवेंटी फाइव परसेंट से प्लस जीके हैं वो यहाँ से आपकी क्लियर हो जाएगी। जीके के हजारों क्वेश्चन हैं वो आपको मिलेंगे देखने को, और हर समय आपकी क्लास होगी। तो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, उत्तर प्रदेश में भोटिया जनजाति किन क्षेत्रों में निवास करती हैं? मैदानी क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में, तराई क्षेत्रों में या पठारी क्षेत्रों में? इसका सही आंसर क्या होगा? यूपी में भोटिया जनजाति है वो किन क्षेत्रों में निवास करती हैं? इसका सही आंसर जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी। मैदानी क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में, तराई क्षेत्रों में या पठारी क्षेत्रों में। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी है वो क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर जाएगा, पर्वतीय क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पांच, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? सॉरी सुमेलित है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा है वो सुमेलित है आपके? विश्व त्योहार, गुमसु नृत्य, पंचपुत्री, जौनसारी देवी या उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी बहुत ही इजी क्वेश्चन से सभी को पता है, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह की बात करते हैं, यूपी में न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपके, ये क्वेश्चन एक बार आगे भी आपके यूपी एग्जाम में पूछा गया था। उत्तर प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? खरवार, बुक्सा, वनरावत या थारू। तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर छह का? तो ऑप्शन सी है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, वनरावत।
ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक का चौदहवां वृहद शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ था? इसका सही आंसर क्या होगा? कुशीनारा में, कौशाम्बी में, कालसी में या काल्फी में? काल्फी, काल्फी का संबंध है वो आपके राजस्थान जीके से भी महत्वपूर्ण रखता है। राजस्थान जीके से भी ये महत्वपूर्ण रखता है क्योंकि खानवा का युद्ध के बाद में यहाँ पर जो है राणा सांगा को लेकर आया गया था। राजस्थान जीके से भी महत्व इंपॉर्टेंट रखता है। तो इसका सही आंसर बताएगा चौदहवां अशोक का चौदहवां बृहद शिलालेख है वो कहाँ से प्राप्त हुआ था? कुशीनारा में, कौशाम्बी में, कालसी में या काल्फी में? इसका सही आंसर जल्दी से कमेंट कीजिएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिएगा इस क्वेश्चन के ऊपर। ये क्वेश्चन है वो आपके हंड्रेड परसेंट पूछे जाने की संभावना है। ऑप्शंस अलग हो सकते हैं लेकिन उत्तर एक ही होगा, प्रश्न यही होगा, ऑप्शन घुमा फिरा के दे सकते हैं आपको। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, कालसी, कालसी में ऑप्शन सी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, यूपी में ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति के साक्षी किन जिलों से प्राप्त हुए? यूपी में ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति के साक्षी हैं वो किन जिलों से प्राप्त हुए हैं? सोनभद्र व लखनऊ, आगरा व मथुरा, मेरठ व सहारनपुर या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन है आपके सामने, एक बार रिपीट कर देता हूं, सोनभद्र व लखनऊ, आगरा व मथुरा, मेरठ व सहारनपुर। तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर आठ का? उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति के साक्षी हैं वो किन जिलों से प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही आंसर जल्दी से कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर आठ का। तो ऑप्शन सी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेरठ व सहारनपुर। क्लास अच्छी लगती है, क्लास को सब्सक्राइब भी कर लिया करें चैनल को, ताकि हर क्लास है वो आप मिस ना कर सको। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, प्राचीन काल में सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी? प्राचीन काल में सूरसेन जनपद की राजधानी कहाँ पर थी? काम्पिल्य, मथुरा, अहिछत्र या कौशाम्बी? तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नौ, तो मथुरा, ऑप्शन बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मथुरा, श्री कृष्ण जन्मभूमि। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस और आज का अंतिम क्वेश्चन है, संगम नगरी, कुंभ नगरी, तीर्थराज उत्तर प्रदेश के किस नगर के उपनाम है? संगम नगरी, कुंभ नगरी, तीर्थराज उत्तर प्रदेश के किस नगर में नगर के उपनाम है? तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिएगा। एक ये क्वेश्चन है वो आपको पूछ सकते हैं, इसके पीछे दो रीजन हैं। एक तो इसके अंतर्गत ऑप्शन में आपको अयोध्या दिया जाएगा क्योंकि अयोध्या के अंतर्गत है वो अभी राम मंदिर का निर्माण हुआ है, राम मंदिर है जिसका जनवरी के अंतर्गत है वो आपके उद्घाटन है उसका। अयोध्या, प्रयागराज जिसका पुराना नाम इलाहाबाद है, मथुरा या लखनऊ। तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दस का तो ऑप्शन बी है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, प्रयागराज इलाहाबाद। प्रयागराज है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ क्लास अच्छी लगी तो लाइक करते रहेगा और अपने साथियों के साथ है वो शेयर करते रहेगा क्लास को और सब्सक्राइब करते रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।